पाकिस्तान और नेपाल के बीच एशिया कप के पहले मैच में पाकिस्तान को पहला जटका पकड़ जमान के रूप में लगा है पकर 14 रन बना कर कैच आउट हुए दरसल पकर को तेज गेन बाज करन किसी ने ओफ स्टंप के बाहर गेन फेंक कर ललचाया यह एक ऐसी गेन थी जिसको खेलने के चकर में पाकिस्तानी बैटर विकेट कीपर को कैच दे बैठे वहीं इसके बाद इमाम उलहक ज्यादा कुछ नहीं कर पाए और केवल 5 रन बना कर रन आउट हो गए इमाम उलहक को रोहित पॉडेल ने अपने रॉकेट थ्रो से रन आउट कर दिया सोशल मीडिया पर रोहित पॉडेल के थ्रो की खूब चर्चा हो रही है दरासल सात्वें ओवर की पहली गेंद पर बल्लेबाज इमाम ने ओफ साइड में कवर की और शॉट खेल कर सिंगल लेने की कोशिश की लेकिन वहाँ फील्डर रोहित मौजूद थे रोहित ने तेजी दिखाई और रॉकेट थ्रो करके नॉन स्ट्राइक एंड के स्टंप को उखाड दिया बल्लेबाज इमाम ने डाइव मार कर खुद को रन आउट होने से बचाने की कोशिश की लेकिन ध्रो इतना कमाल का था कि बल्लेबाज अपने क्रीज से काफी दूर रह गया इस मैच में पाकिस्तान ने नेपाल के खिलाफ टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है बता दें कि पहली बार वंडे में नेपाल और पाकिस्तान के बीच मैच हो रहा है वहीं दूसरी और एशिया कप में पहली बार नेपाल की टीम खेल रही है आज के इस मैच में आप किसे सपोर्ट कर रहे हैं अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करके जरूर जाना